दोस्तों, हम सब जानते हैं कि कार्ल लैंडस्टीनर ने 1900 में एबीओ ब्लड ग्रुप सिस्टम दिया था। उसके 39 इयर्स के बाद 1940 में उन्होंने और वेनर ने मिलके Rh blood group system भी दिया और ये एबीओ ब्लड ग्रुप सिस्टम के बाद second most important blood group system है। तो आइए जानते हैं कि इसकी डिस्कवरी कैसे हुई। दोस्तों, 1939 में एक प्रेग्नेंट लेडी थी जो कि एक बच्चे को जन्म देने वाली थी और उनको ब्लड ग्रुप की ज़रूरत थी, blood transfusion की ज़रूरत थी। तो उनको एबीओ कंपैटिबल ब्लड ग्रुप चढ़ाया गया, लेकिन एबीओ कंपैटिबल ब्लड ग्रुप चढ़ाने के बावजूद उनकी बॉडी में कुछ एडवर्स रिएक्शन हुए। ठीक है, अब कार्ल लैंडस्टीनर ने देखा कि सब कुछ सेम सही चढ़ाया है, ब्लड ग्रुप जो था लेडी का वो चढ़ाया है, लेकिन उसके बाद भी लेडी के अंदर एडवर्स रिएक्शन हो रहे हैं और उनका जो फीटस था वो डेड हो गया। ठीक है, ऐसा क्या हुआ? तो कार्ल लैंडस्टीनर ने कुछ रिसर्च करी और उन्होंने जाना, क्या करा उन्होंने कि उन्होंने एक रैबिट लिया और रीजस मंकी लिया। रीजस मंकी का उन्होंने ब्लड लिया और रैबिट के अंदर इंजेक्ट कर दिया। जब उन्होंने रैबिट के अंदर ये ब्लड इंजेक्ट किया तो रैबिट की इम्यूनिटी ने कुछ एंटीबॉडीज़ डेवलप कर ली। ठीक है, और ये एंटीबॉडीज़, ये जो रीजस मंकी है जिसका ब्लड यूज़ किया गया था उसके आरबीसी के अगेंस्ट क्या कर रही थी, रिएक्शन कर रही थी। ठीक है, तो कार्ल लैंडस्टीनर ने देखा कि ये जो एंटीजन प्रेजेंट है रीजस मंकी की सरफेस के ऊपर, आरबीसी की सरफेस के ऊपर, वही सेम एंटीजन हमारा ह्यूमन के आरबीसी के सरफेस के ऊपर भी पाया जाता है और हमारा 85% ह्यूमन पॉपुलेशन में ये सेम एंटीजन पाया जाता है। तो कार्ल लैंडस्टीनर ने इस एंटीजन का जो नाम दिया वो डी एंटीजन इसका नाम दिया और इसी के साथ हमारा Rh blood group system की डिस्कवरी हुई। ठीक है, तो कार्ल लैंडस्टीनर ने Rh blood group system के बारे में बताया कि आरबीसी की सरफेस के ऊपर डी एंटीजन प्रेजेंट होता है। ठीक है, कुछ ह्यूमंस हैं जो कि 85% पॉपुलेशन जो मैंने बताया उनकी सरफेस के ऊपर डी एंटीजन प्रेजेंट होगा। इन जो उनका प्लाज्मा होगा उसमें कोई भी एंटीबॉडी पाई नहीं जाएगी। इसको हम डिटेल में देखते हैं। आर एच पॉजिटिव पर्सन के अंदर अब देखेंगे हम कि क्या होगा। अगर कोई पर्सन आर एच पॉजिटिव है तो उसकी आरबीसी के सरफेस के ऊपर डी एंटीजन होगा, लेकिन उसकी प्लाज्मा में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाई जाएगी। और अगर कोई पर्सन rh negative है तो उसकी आरबीसी के सरफेस के ऊपर कोई डी एंटीजन प्रेजेंट नहीं होगा और प्लाज्मा में कोई भी एंटीबॉडी नहीं पाई जाएगी। ठीक है, तो एबीओ ब्लड ग्रुप सिस्टम के जैसा नहीं है कि अगर कोई एंटीजन नहीं है तो उसके अपोजिट एंटीबॉडी मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। आर एच सिस्टम के अंदर Landsteiner law R H system के लिए एप्लीकेबल नहीं है। ओके, तो इसी को हम एक चार्ट के बेसिस पे और अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है, कि अगर आपका आरबीसी के सरफेस के ऊपर अगर डी एंटीजन प्रेजेंट होगा, ठीक है, तो उसके प्लाज्मा में कोई एंटीबॉडी नहीं मिलेगी और blood type क्या होगा, पॉजिटिव, ठीक है। और अगर आरबीसी के सरफेस के ऊपर डी एंटीजन प्रेजेंट नहीं है और प्लाज्मा में कोई एंटीबॉडी नहीं होगी, ठीक है, तो दोनों ही केस में प्लाज्मा में कोई भी एंटीबॉडी नेचुरली नहीं पाई जाती, ठीक है। ये एंटीबॉडी कब बन सकती है, अगर कोई पर्सन के अंदर डी एंटीजन डाला जाए या किसी को blood transfusion गलती से हो गया हो, ठीक है, मदर के केस में कि उसके बेबी जो था वो पॉजिटिव है या फिर मदर आपका नेगेटिव थी तो बेबी का ब्लड आप मदर के अंदर चला गया, जिसकी वजह से मदर ने कुछ एंटीबॉडीज जनरेट कर ली डी के अगेंस्ट, ऐसा कुछ हो सकता है उन केसेस में। लेकिन आपका डी एंटीबॉडी नॉर्मली नेचुरली आपकी बॉडी में प्रेजेंट नहीं होती अगर कोई नेगेटिव ब्लड ग्रुप वाला पर्सन है तो, ठीक है। तो ये डिटेल थी आपकी Rh blood group system के लिए।
अब Rh blood group system और एबीओ सिस्टम कंबाइन होके आपके ब्लड ग्रुप बने A positive, A negative, B positive, B negative, O positive, O negative, A B positive और ए बी नेगेटिव, जिसके बारे में हम डिटेल में अगली वीडियो में जानेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, और बेल आइकन को आप प्रेस जरूर करिएगा ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन प्रॉपर्ली मिल पाए टाइम पे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।